आइए सारे लोग देखेंगे। और ये चैप्टर जो आप GOC के नाम से जानते हैं, फेमस है, और मैं इसका आ, पूरा फॉर्म लिख देता हूँ, general organic chemistry. General organic chemistry, जैसा कि नाम बता रहा है, इसमें organic chemistry के हम बहुत जनरल और सिंपल कॉन्सेप्ट्स को ही स्टडी करेंगे। ठीक है, ये एक इंटरेस्टिंग चीज है, इसलिए आपको इसे थोड़ा सा ज्यादा ध्यान से देखना पड़ेगा। आइए, तो आज हम जिन दो चीजों पर चर्चा करने वाले हैं वो दो चीजें बहुत ही बेसिक और बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, तो देखिए क्या है आज का टॉपिक क्या है। ठीक है, इस चैप्टर में बेसिकली हम क्या पढ़ने वाले हैं धीरे धीरे आपको पता चलेगा। तो आज का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है, तो आपको लिखना नहीं है, सुनना है और समझना है। लेट अस कंसीडर, आओ बच्चों मुझे बताओ, let us consider organic reaction, organic reaction. चलो एक ऑर्गेनिक रिएक्शन मानते हैं, कुछ सोचते हैं। अब आप कहोगे हमें तो अभी आता ही नहीं, हम क्या सोचें। अरे प्रभु, ज्यादा बुद्धि मत लगाओ। ऐसे ही कुछ जनरलाइज कर लिया कि हमारे पास कुछ ए बी है और इस पे हमने कुछ सी की रिएक्शन कराई, कोई भी टाइप हो रिएक्शन की, हमने तो ऐसा मान लिया, और भी कोई टाइप हो सकती है। सारे लोग ध्यान से सुनो, बहुत मजा आने वाला है। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं कि इस रिएक्शन के दौरान कोई बॉन्ड बनी ही नहीं और कोई बॉन्ड टूटी ही नहीं, तो आप बताइए कि क्या वाकई कोई रिएक्शन हुई है? मैं ऑर्गेनिक रिएक्शन की बात कर रहा हूं। क्या कोई बॉन्ड बनी ही नहीं, कोई बॉन्ड टूटी ही नहीं, कोई भी बॉन्ड? मेरे भाई आप साफ-साफ शब्दों में समझ सकते हैं कि ऐसा अगर हुआ है तो दरअसल रिएक्शन ही नहीं हुई है। If no bond is broken, if no, no any bond is cleaved, and, uh, अगर कोई बॉन्ड टूटी ही नहीं तो नई बॉन्ड बनेगी नहीं, और अगर नई बॉन्ड बनी नहीं और कोई बॉन्ड टूटी नहीं तो भाई साहब कोई रिएक्शन हुई ही नहीं। तो हम यही आपको समझाना चाह रहे हैं that, uh, each organic reaction involves, बहुत आसान chapter, involves bond breaking and formation phenomena.
formation phenomena. कितना सिंपल है। अगर बॉन्ड टूटेगी ही नहीं तो नई बॉन्ड बनेगी नहीं, और कोई चेंज ही नहीं हुआ। तो मेरे भाई आप सोचिए जरा, अगर बॉन्ड टूट गई है, सुनना, तो बॉन्ड टूटने से जो भी चीजें बनेंगी अनस्टेबल चीजें बनती हैं और वो रिएक्शन करके एक नया प्रोडक्ट देती हैं। रिएक्शन में प्रोडक्ट तो आना ही चाहिए। तो प्रोडक्ट आना ये बड़ा फ्रीक्वेंट प्रोसेस होता है अगर बॉन्ड टूट चुकी है। बट बॉन्ड का टूटना ये समझना होगा कि हमें बॉन्ड जब भी टूटेगी तो कैसे कैसे टूट सकती है। क्लियर? सो हमारा जो टॉपिक है मित्रों, वो हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो पहला जो टॉपिक है वो है bond breaking. Clear? Sometimes few books, book writers use word bond fission, लेकिन आपको अभी भी समझ में नहीं आया तो बॉन्ड क्लीवेज, बॉन्ड को तोड़ डालेंगे। ठीक है, तुम समझ लो, नहीं तो हम बॉन्ड को तोड़ डालेंगे। ओके, कुछ भी बोलो, बॉन्ड फिजन बोलो, बॉन्ड ब्रेकिंग बोलो, बॉन्ड क्लीवेज बोलो, यानी कि हम समझ रहे हैं कि अब समझना जरा, थोड़ा सा टॉपिक को समझिएगा। एक्चुअली मेरे शब्दों पर ज्यादा ध्यान देना होगा आपको कि मैं जो बोल रहा हूं उसका एक मतलब होगा। मैं ये पढ़ाने जा रहा हूं कि बॉन्ड्स रिएक्शंस के दौरान जब भी टूटती होंगी तो कितने तरीके, कितने ऑप्शन होते होंगे उनके पास, वो कैसे कैसे टूटती होंगी। मतलब हम केवल कुछ स्टडी करने जा रहे हैं, हम किसी बॉन्ड को नहीं तोड़ने वाले। लिसन केयरफुली, लिसन केयरफुली। हो सकता है मेरे आगे के स्टेटमेंट से आपको ऐसा फील हो कि आओ हम ये करें तो ये बॉन्ड टूट जाएगी। एक्चुअली हम, हम कुछ नहीं है, हम तो बस कंटेनर के अंदर हो रही है रिएक्शन, हम थोड़े घुस के वहां पर जाएंगे बॉन्ड तोड़ने। तो हम केवल ये पढ़ने वाले हैं कि ड्यूरिंग केमिकल रिएक्शंस जब भी बॉन्ड ब्रेकिंग होती है तो कितने तरीके या कितने मेथड्स होते हैं जिनसे बॉन्ड ब्रेकिंग हो सकती है। क्लियर है? आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं? हमें यही समझना है। तो आइए, each organic reaction was bond breaking formation phenomena, और मैं आपको लेकर आया हूं बॉन्ड ब्रेकिंग वाले टॉपिक पर। तो मैं लिख रहा हूं there are two types of bond breaking. जब भी रिएक्शन में कहीं बॉन्ड टूटेगी पूरी organic chemistry में you would find कि दो ही तरीके से बॉन्ड टूट रही होगी। Clear? There are two types of bond fission और बॉन्ड ब्रेकिंग। क्लियर? दो ही तरीके हो सकते हैं, पीछे वाले बॉन्ड टूटने के दो ही तरीके हो सकते हैं। आइए तो मैं आपको समझा देता हूं। फर्स्ट मेथड जो है, ए मेथड जो है, this is your Homolytic bond breaking, homolytic bond breaking, homolytic bond breaking, and sometimes it is also called homolysis, it is also called homolysis. ठीक है, homolytic bond breaking, what it means, आइए आपको मैं बताता हूं। एक एग्जाम्पल मैं आपके मुंह पे मारता हूं। ये देखिए, ये ए बी है, ये ए बी है। रिएक्शन के दौरान इसकी बॉन्ड जब टूटी होगी तो होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग में किस तरीके से टूटी होगी, क्या बना होगा, आइए हम वो समझने का प्रयास करते हैं। मेरे भाई ये दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, आपको पता है हर एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो in such kind of bond breaking homolysis, मेरे भाई एक इलेक्ट्रॉन ए के पास और एक इलेक्ट्रॉन बी के पास चला जाता है। अब पता है आप में से कई बुद्धिजीवी बच्चे ऐसे कहेंगे क्यों चला जाता है, कैसे चला जाता है, उड़ के जाता है, रेंग के जाता है, तैर के जाता है। तुमने अभी तक मेरी बात सुनी ही नहीं। अभी हम उन कॉज पर बात ही नहीं कर रहे हैं कि ये बॉन्ड क्यों टूटी। हम तो ये बात कर रहे हैं कि जब भी बॉन्ड टूटेंगी तो उनके पास केवल दो ही रास्ते होंगे। समझ रहे मैं क्या कह रहा हूं? हेलो, मैंने कहा आप जब सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपके पास आईआईटी, अच्छी आईआईटी के चार ऑप्शंस होंगे। तो अब आप कैसे सेलेक्ट हो जाएंगे, हम कैसे सेलेक्ट हो जाएंगे, हम तो होमवर्क नहीं करते, हम तो ये नहीं करते, हम तो वो नहीं करते। अरे इस चीज पर हम बात ही नहीं कर रहे दादा, हम तो केवल ये बात कर रहे हैं कि जब भी आप सेलेक्ट या कोई भी सेलेक्ट होगा तो अच्छी आईआईटी, अच्छी ब्रांच के उस पर जाएं। तो फॉर एग्जांपल तीन या चार आईआईटीज हैं या पांच आईआईटी। तो आप मामले को अगर नहीं समझेंगे, अगर एक कॉन्सेप्ट में दूसरा, तीसरा, चौथा कॉन्सेप्ट लगाएंगे तो बेटा फिर आपको आखिरी में बोलना पड़ेगा अंगूर खट्टे हैं। ठीक है, तो अपनी बुद्धि का प्रयोग बस उतना करें जितना मैं बता रहा हूं, क्योंकि in this topic I am just going to explain about the methods or ways by which we can break a bond. Uh, uh, during a reaction, a bond can, uh, break itself. ठीक है, कितने तरीके से बॉन्ड टूट सकती है। Okay, so it's one of the method. कैसे हुआ वो मुद्दा अलग है, ध्यान से सुने। तो आप अगर देखें तो मैंने एरो हाफ बनाया है। देखिए ये एरो पूरा होता है और ये एरो हाफ होता है। ये एरो बताता है कि दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हुआ है, एरो के मुंह की तरफ दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हुआ है, और ये एरो बताता है कि एक ही इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हुआ है क्योंकि हाफ एरो है। ओके, तो look at this is half arrow out of these two electron, एक ए के पास एक बी के पास। वैसे भी सोचो ये जो शेयरिंग इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उसमें से एक ए का रहा होगा और एक बी का रहा होगा। तो जब भी बॉन्ड टूटेगी so you would get A and B. Interestingly आप मुझे बता सकते हैं क्या कि किस पे प्लस होगा और किस पे माइनस होगा?
किस पे प्लस होगा और किस पर माइनस होगा। इंटरेस्टिंगली आपको पता होना चाहिए यहाँ कोई चार्ज नहीं आएगा, क्योंकि देखिए एक इलेक्ट्रॉन ए का ही था तो वो ए पर आ गया, तो एक बी का था वो बी पर चला गया। So they don't, they won't carry any charge. Okay, so ये जो चीज है ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगी। क्या होगी ये? इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, बिकॉज इस पर कोई चार्ज नहीं है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। और आपको मैं बताना चाहता हूं कि इसी को फ्री रेडिकल बोलते हैं, इसी को फ्री रेडिकल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Free radical. ओके, सो, uh, एक और चीज मुझे बताइए कि इसकी डेफिनेशन में हम क्या लिखेंगे, ध्यान से सुनिए। In such kind of bond breaking, bonding electrons are equally distributed, बराबर बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, equally distributed between bonding atoms, so that electrically neutral free radical intermediates are obtained. तो देख लें, जो आपने यहां लिखा है वही मैं यहां लिखने जा रहा हूं। In such kind of bond breaking, bond breaking, bonding electrons, bonding electrons equally distributed between bonding atoms, between bonding atoms, so that, so that electrically neutral, so that electrically neutral intermediates, intermediates बोले तो free radical, free radicals are obtained, free radicals are obtained. मैं आपको बताऊं, कई बुक्स में यहाँ थोड़ा सा चीजें सही नहीं लिखी हुई हैं, अभी मैं बताऊंगा वो चीजें क्या हैं, मन से सुनोगे तो समझ में आएगा, ठीक है। क्योंकि देखिए जब किसी चीज का एक्सप्लेनेशन आप एक्सपेक्ट करते हैं और वो आपको मिलता है तो देखो दो चीजें हैं। एक तो कि आप राहुल गांधी की तरह बन जाएं कि हमें हर चीज में काउंटर अटैक करना ही है और हमें कभी मानना ही नहीं है कि नहीं ये तो होगा ही नहीं। मैंने आपको पहले भी बताया, ध्यान से सुने, दैट organic chemistry और basically you can, uh, think it like chemistry is a subject of investigation. When a teacher teaches you about any theory or about any concept, then you have to think it like a investigating officer. You, you have to listen it like an investigating officer. Means हमारे तुम्हारे सोचने से कुछ चेंज नहीं होगा।
एक्चुअली एक चेंज हो रहा है या हो चुका है, and now we have to use our brain to explain कि ये कैसे हुआ। क्लियर? समझे? मैंने बहुत सिंपल बात बोली है कि तुम्हारे या मेरे ऑब्जेक्शन उठाने से जो रिएक्शन, जो प्रोडक्ट दे रहा है वो प्रोडक्ट बदल नहीं जाएगा, प्रोडक्ट वही आएगा। And now we both are bounded to think in such a manner to prove how it is possible to obtain this product. It means we always have to think in support of that reaction कि ये प्रोडक्ट कैसे बना है, रादर देन प्रूविंग कि ये बन ही नहीं सकता। अरे वो तो बन गया यार, वो तो लेबोरेटरी में तुम गए, तुमने ए बी मिलाया, कुछ आंसर आया, अब वो आंसर आ गया है, and you have to explain how it is possible कि ये रिएक्शन आया, ये, ये, ये आंसर आया है। ठीक है। सो अब ऐसा नहीं है कि तुम वहां पे उल्टा प्रूफ करो ये आंसर आया ही नहीं, ये गलत है। अरे रिएक्शन तो हो रही है, सामने दिख रही है। इट्स समथिंग लाइक कि कोई क्राइम सीन है और वहां पर एक मर्डर हो गया, now you have to find out कि मर्डर हुआ कैसे, रादर देन क्लेमिंग कि नहीं ये ड्रामा कर रहा है, ये नौटंकी कर रहा है, इसके लात मारो भी उठ जाएगा। अरे ये काम करने से आपको कुछ नहीं मिलने वाला, बिकॉज जो इवेंट्स हैं वो हो चुकी। आ, मैंने किसी रिएक्शन, मान लीजिए मैंने कोई मार्कोनिकॉफ रिएक्शन पढ़ाई, आप आगे चल कर आएंगी रिएक्शन, मैंने एल्डोल रिएक्शन पढ़ाई, तो मैं जो रिएक्टेंट लिखूंगा और जो प्रोडक्ट लिखूंगा they are, uh, well known, experimentally verified. So now we all of us have to think in the favor of that product, why this product is formed. आप ये भी पूछ सकते हैं, एक एडिशनल चीज आप आगे बढ़ के जो पूछ सकते हैं कि ये प्रोडक्ट बनी कैसे है, ये तो मुझे समझ में आ रहा है, लेकिन इसके साथ में ये वाली प्रोडक्ट भी क्या बन सकती है, तब भी आपको पॉजिटिव एटीट्यूड रखना है। क्या थोड़ी सी ये प्रोडक्ट भी बनी होगी, क्योंकि अब आप देखो थोड़ी सी बोले आप, क्योंकि अगर बोलेंगे नहीं ये वाली प्रोडक्ट ज्यादा बनेगी, तो अगर वो वाली प्रोडक्ट ज्यादा बनेगी तो हम इस वाली प्रोडक्ट की बात क्यों कर रहे हैं। आप ये बोल सकते हैं कि सर ये जो प्रोडक्ट आपने बताई है ये तो मुझे समझ में आया है कि ऐसे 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 हुआ होगा और ये बना होगा, क्या इस प्रोडक्ट के साथ भी थोड़ा बहुत कुछ बना है। So this is called a positive approach, a positive attitude towards subject and even towards psychology to learn subject कि हम कैसे एक सब्जेक्ट को सीखें। ठीक है, तो आप देखिए इस तरीके से सोचेंगे आपको बहुत आसान और बहुत मजेदार सब्जेक्ट लगेगा। जैसे मैंने यहां पर अभी भी बोला कि बॉन्ड तोड़ने का पहला तरीका होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग, जब भी ये बॉन्ड टूटती होगी, जिस तरीके से भी टूटती होगी, उसमें इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल इंटरमीडिएट्स बनते होंगे, किसी पर कोई चार्ज नहीं है ना, क्योंकि किसी को फायदा नहीं हुआ, किसी को नुकसान नहीं हुआ। So it's one of the way of breaking a bond. Now the second method by which we can, we can observe bond breaking phenomena like this. Second is heterolytic bond breaking. Heterolytic bond breaking.
Heterolytic bond breaking, clear? Okay, so what happened in such kind of bond breaking? Look at example. We are using again the same bond AB. Whenever bond would broke, bond would break in heterolytic manner, heterolytic तरीके से जब भी बॉन्ड टूटेगी तो क्या होगा सुनना जरा। Out of these two electrons, out of these two electrons, दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन किसी एक एटम पर शिफ्ट हो जाएँगे। दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन्स किसी एक एटम पर शिफ्ट हो जाएँगे। ये ए भी हो सकता है और ये बी भी हो सकता है, तो किसी एक एटम पर शिफ्ट हो जाएँगे। क्लियर? ओके, सो अब ये किस पर शिफ्ट होंगे? डेफिनेटली ये डिसाइड करेगा कि out of A and B which is more electronegative. Clear? जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा ये उस पर शिफ्ट हो रहे होंगे जब भी ये बॉन्ड टूट रही होगी किसी रिएक्शन में। मेरे शब्दों में जो टेंस यूज हो रहा है उस टेंस के हिसाब से ही समझेंगे चीजों को। तो for a second I am considering that you can consider any, any, uh, relation between electronegativity of A and B. फिलहाल I am considering EA is greater than EB, means A atom is more electronegative than B, या A contains higher electronegativity than B. देख सकते हैं, ये मैंने माना है, आप B मान लेना तो B वाला हो जाएगा, क्या दिक्कत है। So in such kind of case you would get कि दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन, एरो पूरा बना हुआ है, A की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। Clear? So in this case you can easily find कि A को एक इलेक्ट्रॉन का फायदा हुआ, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन तो उसके पास पहले से है, देखो एक तो उसी का था, एक और आया तो A को एक इलेक्ट्रॉन का फायदा हुआ, एक इलेक्ट्रॉन का फायदा हुआ, इसलिए हम उस पर एक माइनस बनाएँगे क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर एक माइनस चार्ज होता है। क्लियर? दो इलेक्ट्रॉन हैं, इलेक्ट्रॉन दो, बट माइनस आएगा एक, क्योंकि उससे बेनिफिट तो एक ही इलेक्ट्रॉन का हुआ है, क्योंकि आउट ऑफ टू एक तो एक एक खाते का ही था। So it would be A minus and B को एक का नुकसान हुआ है तो बी वुड कंटेन प्लस, किसी से माइनस निकाल लो उसमें प्लस ही तो बचेगा। हाँ, okay, so now it can be written as A minus, clear? थोड़ा सा मैं क्लियर बना दूं, ए माइनस ऐसे, ये सर्कल का कोई सेंस नहीं होता है, अगर आप ऐसे भी लिख रहे हैं तो भी वही है, ऐसे लिख रहे हैं तो भी वही है, आप बी प्लस ऐसे लिख रहे हैं तो भी वही है, सर्कल बना रहे हैं तो भी वही है, कुछ भी नया नहीं है। अच्छा, ए माइनस कई तरीकों से लिखा जा सकता है, ए माइनस ऐसा भी लिखा जा सकता है, ए माइनस कई बार ऐसा भी लिखा जाता है, थोड़ा इधर लिख देता हूं, ए आई होप दिख रहा होगा आपको। दरअसल sometimes two electrons are shown with minus charge, electrons show हो रहे होते हैं माइनस के साथ, तो आपके तीनों ओके हैं, मतलब आप ये लिखो, ये लिखो या ये लिखो, सबका मतलब एक है, सबका मतलब एक है। And you can easily find it कि इस ब्रेकिंग में आयंस बने हैं, plus cations and minus anions दोनों बने। सो, इसकी डेफिनेशन करें इन सच, आ, जैसे इसकी डेफिनेशन लिखी थी, kind of bond breaking, in such kind of breaking बताइए क्या होगा। बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, completely shift, completely shift towards more, towards more electronegative atom, towards more electronegative atom, जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है उसकी तरफ शिफ्ट हो जाते हैं। Clear? So that, so that ions, ions are obtained, ions, uh, intermediates are obtained, intermediates are obtained. Clear? Okay, so now I have a question for all of you. As this condition is shown here, EA is greater than EB, what condition must be here for electronegativity of A and B? For electronegativity of A and B, what do you think? EA greater than, I mean EA greater than EB एक ऑप्शन हो सकता है, EA less than EB दूसरा ऑप्शन हो सकता है, EA equal to EB तीसरा ऑप्शन हो सकता है, एंड चौथा ऑप्शन भी हो सकता है ऑब्वियसली। और चौथा ऑप्शन हो सकता है that, uh, there must not be any condition on EA and EB. I mean, uh, उनके, उनके ऊपर कोई भी रिलेशन नहीं होना चाहिए, EA EB से ज्यादा कम बराबर। यहाँ क्या कंडीशन होनी चाहिए? If EA greater than EB is used in heterolytic bond breaking, then what you think बराबर हो दोनों चलेगा। So surprisingly and it's a very clear, अगर आप थोड़ा ध्यान से सोचेंगे, so no condition on EA and EB.
No condition on E A and E B. आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा, बिकॉज आई थिंक ये बहुत क्लियर दिख रहा है कि, uh, equally distributed, you can think also if electrons are equally distributed, one left one right, then actually we actually no need to, uh, know about electronegativity, किसकी ज्यादा है किसकी कम है। So very very clear. कुछ किताबों में लिखा मिलेगा E A comparatively to E B और equal to E B, it's a ridiculous, it's a hundred percent wrong. Listen, no condition on E A and E B, any kind of bond can be broke, can be broken in radicals, ठीक है, in appropriate condition. Okay, so this, these are two types of bond breaking, one is homolytic another is heterolytic bond breaking. तो मेरे भाई अभी हम नोट में बहुत सारी बातें लिखने वाले हैं, ठीक है, जो जो हमने यहाँ पे थोड़ा बहुत सीखा है वो सारी बातें हम नोट पर लिखेंगे, ठीक है। सो मैं इन्हें हटा रहा हूं ताकि हम अगला टॉपिक नोट, इसी से रिलेटेड नोट लिखेंगे। ओके, आइए एक छोटा सा प्रश्न जिसके जरिए मैं आपको बहुत कुछ समझाना चाहता हूं। देखिए क्या है, आ, एक एग्जाम्पल मैं लेना चाह रहा हूं, एग्जाम्पल वन टू था, थर्ड एग्जाम्पल ले लेता हूं। अगर मैं आपसे पूछूं एस सी एल क्या है तो सारे लोग सुनेंगे, बहुत छोटा सा प्रश्न है। एस सी एल क्या है, what is S C L? तो आइए देखते हैं एस सी एल इन जल, एक तो हम इसे समझेंगे, ठीक है, और I would think कि आप बिल्कुल इसे समझने में दिमाग लगाएंगे। एंड एक बार हम समझेंगे S C L in C C L four क्या है। क्लियर? एस सी एल जो है वो जल में क्या है और S C L C C L four में क्या है। तो मैं आपसे एक्सपेक्ट करूंगा कि आप मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। तो एस सी एल आप सब जानते हैं, हाँ? वाटर, मैंने वाटर से पूछा, आइए देखिए मैं चर्चा एक वाक्य बताता हूं, यहां देखिए हम इसे एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, एक्सप्लेनेशन। हम्म? मैंने वाटर से पूछा कि भाई तुम क्या काम करते हो। मैंने वाटर से पूछा तुम क्या काम करते हो, मुस्कुराते हुए बोला कि सर अपन समाज सेवा करते हैं। मैंने कहा एक कैसी समाज सेवा है भाई, हमें भी बताइए। देखिए ओ पर पोलराइजेशन से पार्शियल माइनस होगा और एच पर पार्शियल प्लस होगा। तो ये बोला हम करते हैं समाज सेवा। हमने कहा भाई हमें भी बताओ इस समाज सेवा के बारे में।
वाटर का ऑक्सीजन बोला, कह रहा सर देखो मेरे ऊपर माइनस पोल है, माइनस चार्ज है, मैं माइनस पोल हूँ और हाइड्रोजन प्लस पोल है। तो मैंने कहा अरे वाह, तुम्हारे पास तो दो, बोले तो डाईपोल है। उसने कहा यस सर मेरे पास डाईपोल है। डाईपोल का मतलब होता है दो polarised sides, plus and minus. तो ऑक्सीजन ने कहा कि सिंस मेरे पास नेगेटिव, मैं नेगेटिव पोल पर हूँ, तो आई कैन स्टेबलाइज्ड, ऑक्सीजन बोल रहा है, वाटर का ऑक्सीजन बोल रहा है, I can stabilize cations, cations. इसने क्या क्या बोला है सुनो, सबको बताऊँगा, सारे लोग ध्यान से सुनो। आ, मैं यहाँ कुछ और लिख दे रहा हूँ, ए माइनस तुमने उधर यूज किया, इधर मैं कुछ पी प्लस लिख दे रहा हूँ, टेंशन मत लेना, क्लियर। कोई भी चीज है जिस पर प्लस हो। तो ऑक्सीजन ने कहा कि सर मैं क्या करता हूँ ना, मैं समाज सेवा में कोई भी प्लस आता है तो मैं उस प्लस को स्टेबलाइज करता हूँ। अब आप में से कई सोच रहे होंगे कि ये कोरोना जैसे डिजाइन क्यों बनाने का प्रयास कर रहे हो। तो मेरे भाई एक्चुअली बहुत सारे जल मॉलिक्यूल होंगे और उस जल मॉलिक्यूल का जो ऑक्सीजन वाला नेगेटिव पोल होगा वो इस पी प्लस को हर तरफ से घेर लेगा। मेरे भाई ये बहुत हलवा चीज है कि प्लस को अगर माइनस घेरे या उल्टा करें माइनस को अगर प्लस घेरे तो ये एक स्टेबलाइजिंग फिनोमेना होता है। बिकॉज आपको पता है unlike charges are closer, plus minus के पास होगा तो इससे ज्यादा और अच्छी बात क्या है। मैंने हाइड्रोजन से पूछा भैया तुम भी कुछ करते हो क्या? इसने कहा सर हाँ हम भी करते हैं, हम भी काम काज करते हैं, ऐसे खाली नहीं बैठे। मैंने कहा तुम क्या करते हो? कह रहा हम एनायन, एनायन को स्टेबलाइज करते हैं और हम भी समाज सेवा करते हैं, हम भी। देखिए मैंने कहा कैसे करते हो? इसने कहा कोई भी ओ कोई भी माइनस हमें दिखता है तो हम आगे बढ़ते हैं, अपने दोनों हाथ, ये देखिए एक हाथ, ये एक हाथ, अपने दोनों हाथ आगे बढ़ाकर हम उसे हेल्प करते हैं। पूरी केमिस्ट्री का कॉन्सेप्ट आ रहा है, इसलिए ध्यान से मन से सुनिए, सीखिए, इंटरेस्ट के साथ सीखिए। मेरे भाई वाटर बहुत तमीज वाला सॉल्वेंट है, डाईपोल है इसके पास, that's why it can stabilize even positive as well as negative. ये दोनों टाइप के आयंस को स्टेबलाइज कर देता है। ध्यान से सुनना, बहुत मजेदार चीज है, पूरी ऑर्गेनिक में फिट बैठेगा, कहीं ऐसा नहीं। तो जल का काम हमें पता है, तो मैं इस जल के काम को यहां थोड़ा लिख देता हूं। Water is a polar solvent, polar solvent, सही है, and stabilizes cation and anion. कैसे करता है ये? बाय, देखो वाटर जब किसी को घेर लेता है तो हम उसे बोलते हैं हाइड्रेशन, या इसी को हम बोल सकते हैं जनरल टर्म में सॉल्वेशन। इसे सॉल्वेंट मान लें तो हम बोलते हैं सॉल्वेशन, ठीक है, बाय सॉल्वेशन। सॉल्वेशन का मतलब सुन लो तुम लोग, नहीं तो यही डाउट लेकर घूमोगे। सॉल्वेशन का मतलब है अगर किसी आयन को सॉल्वेंट मॉलिक्यूल घेर ले तो हम उसे सॉल्वेशन बोलते हैं। तो H2 is a polar solvent and stabilizes cation and anion by solvation, by solvation. आओ आओ बच्चों तुम्हें बताएं। हाँ, तो बात चल रही थी HCl, HCl को जल में लिया जाएगा तो क्या क्या होगा, ये जानने के लिए देखते रहें बोर्ड पर। आइए एक और वाक्य सुनेंगे, एक और वाक्य सुनाता हूं। HCl सुबह सुबह का वक्त था और मैं अकेला मॉर्निंग वॉक कर रहा था। मैं अकेला मॉर्निंग वॉक कर रहा था, अचानक मैंने देखा HCl बैठा हुआ है, अपने घर के बाहर कुर्सी डालकर बैठा हुआ है। मैंने सोचा, मैंने मेरे को थोड़ी शरारत सूझी, मैंने कहा HCl को थोड़ा परेशान कर। मैंने कहा और HCl, उसने कहा गुड मॉर्निंग सर। मैंने कहा आज का अखबार पढ़ा तुमने? उसने कहा नहीं सर, क्या हुआ, सब ठीक है? मैंने कहा काश सब ठीक होता। वो परेशान हो गया, कह रहा सर हुआ क्या बताओ। ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। उसने कहा सर क्या हुआ बताओ। मैंने कहा मैं कैसे बताऊं, आप खुद अखबार पढ़ लो। वो आ गया, कह रहा नहीं सर प्लीज बताओ, सब ठीक है ना? फिर मैंने भारी मन से उसे एक झूठी खबर दे दी। मैंने कहा गवर्नमेंट ने तुम्हें एसिड मानने से मना कर दिया है, गवर्नमेंट ने तुम्हें एसिड मानने से मना कर दिया है। मेरे भाई इस कहानी से यह सीख मिलेगी कि किसी से बेवजह मजाक नहीं करना चाहिए। HCl ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाया और उसने वहां से दौड़ लगा दी। दौड़ लगाते हुए आगे उसे कंटेनर दिखाई दिया। इस कंटेनर में थे जल मॉलिक्यूल्स, खूब सारे जल मॉलिक्यूल भरा हुआ था ये कंटेनर। ये कंटेनर काफी गहरा था और ऊपर तक भरा हुआ था, शायद आप समझ रहे हैं, क्लियर। ये कंटेनर ऊपर तक भरा हुआ था भाई साहब, और HCl ने इसमें जंप लगा दिया। अब सुनिएगा, वाटर का नेचर तो आप जानते ही हो, वाटर का नेचर जानते ही हो, ये प्लस को भी स्टेबलाइज करता है, माइनस को भी स्टेबलाइज करता है। और जैसे ही इसने ऊपर से जंप लगाया तो यहाँ वाटर मॉलिक्यूल ने देखा अच्छा शिकार आ रहा है, और वाटर मॉलिक्यूल ने तुरंत इमीडिएट हर वाटर मॉलिक्यूल को मैसेज भेज दिया, व्हाट्सएप कर दिया, अलर्ट वाटर शिकार आ रहा है। अब यार इतनी बुद्धि होगी कि व्हाट्सएप मैसेज नहीं करते होंगे, तो मैं बोल रहा हूं ऐसा नहीं तो इसी में डाउट पूछ लो, सर ऐसे कैसे व्हाट्सएप मैसेज हो जाएगा। अरे तो सबको वाटर पता ही, वाटर में कूद ही रहता, वाटर के मॉलिक्यूल को पता ही है कि शिकार आया है। तो भैया एचसीएल ने जंप किया। और सुनो ध्यान से सुनो, सारे सुनो, मैं वाटर नहीं हटा रहा हूं गधे, वाटर है इसके अंदर, मैं यहां समझा रहा हूं। देखो जरा ये एचसीएल है, थोड़ा इस कंटेनर की विड्थ बढ़ा देते हैं, ठीक है, हाँ आप समझना जरा, ये एचसीएल है जनाब, देखो देखो सारे देखो, ये एचसीएल। क्या आपको पता है कि due to difference in electronegativity इस पर ये चार्जेस होते हैं, H पर पार्शियल प्लस, Cl पर पार्शियल माइनस होता है, तो पता है आपको। अब आपको पता होना चाहिए कि वाटर का ऑक्सीजन का पोल प्लस को घेरने लगता है, तो ये आप देख सकते हैं ये वाटर है, ये जो ब्लू है ये वाटर है, हाँ ब्लू है, पानी पानी दिख रहा है ना आपको, ब्लू, ये माइनस पोल है दोस्त, माइनस पोल। और मैं आपको बता दूं ये माइनस पोल कई सारे वाटर का माइनस पोल HCl के H को पकड़ लेगा, क्योंकि इस पर माइनस चार्ज होगा, इस पर प्लस चार्ज होगा। और मेरे भाई समझदार के लिए काफी सारा, इधर जल के जो दोनों H हैं वो अपने दोनों हाथ आगे करके Cl के लिए दौड़ पड़ेंगे, क्योंकि H है पॉजिटिव पोल। H कैसा पोल है? पॉजिटिव पोल। और भी बहुत सारे वाटर के हाइड्रोजन Cl को खींच रहे होंगे। सोचो और बहुत ध्यान से सोचो, इधर वाले वाटर Cl को खींच रहे हैं, इधर वाले वाटर H को खींच रहे हैं, तो क्या इनके खींचने से ये जो बीच में बॉन्ड है उस बॉन्ड को दिक्कत होगी या नहीं होगी? ये H को खींच रहा, ये Cl को खींच रहा, H को Cl को, समझ में आया या नहीं? हाँ बिल्कुल डांस स्टेप नहीं कर रहा हूं मैं, ये ऐसा खींच रहा है ना उधर से, किसे खींच रहा है देखो जरा, कौन है उस साइड, H को खींच रहा वाटर, इधर Cl, बीच में बॉन्ड है उसमें। क्या आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि ये बॉन्ड वीक होने लगेगी? क्या ये बॉन्ड धीरे धीरे टूटने के कगार पर जा रही है? क्या आपको लग रहा है अगर ये बॉन्ड धीरे धीरे वीक हो रही है तो H पर प्लस बढ़ने लगेगा और Cl पर माइनस बढ़ने लगेगा? और अगर H पर प्लस बढ़ा, अरे यार बॉन्ड टूटेगी तो प्लस आएगा ना H पर, Cl पर माइनस। अगर ये बॉन्ड इधर आ रही है, I mean ये H इधर आ रहा है, Cl उधर जा रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में, तो बॉन्ड आज नहीं तो कल टूट जाएगी, तो H पर प्लस पहले से थोड़ा ज्यादा आ जाएगा। और अगर H पर पहले से थोड़ा ज्यादा प्लस आ गया तो पहले से थोड़े ज्यादा वाटर आकर उसे और घेर लेंगे।
Cl पे अगर पहले से ज्यादा थोड़ा माइनस आ गया तो पहले से थोड़े ज्यादा वाटर आकर उसे घेर लेंगे, और अगर वाटर ज्यादा हो गए तो ये बॉन्ड और खींचने लगेगी और ऐसे ऐसे चार्ज बढ़ता रहेगा, वाटर आते रहेंगे और खींचते रहेंगे। और फिर, फिर पीछे वाले सुनो, एक आवाज आएगी खटाक से बॉन्ड टूटने की, और कैसी भी आती हो अपन बॉन्ड टूट जाएगी। एक दिन ऐसा आएगा पीछे वाले कि बॉन्ड टूट जाएगी। पीछे वाला कह रहा हमें सब पता है, हमें ना बताओ। अरे हम organic chemistry की बॉन्ड की बात कर रहे हैं, आप देखो, सारे देखो, ये बॉन्ड टूट गई है, ये H plus है, ये Cl minus है मेरे भाई। और देखिए जरा, Cl को ये वाटर मॉलिक्यूल ने घेरा हुआ है, और ये किस साइड से घेरा हुआ है? H पोल से घेरा हुआ है, H पोल से। कलर अलग-अलग बना रहा हूं ताकि आप देख पाए, सुंदर लगे ये सारी चीजें। और H को नेगेटिव पोल ने घेरा हुआ है। तो क्या आपने देखा कि HCl की बॉन्ड को आयंस में तोड़ने के लिए कौन जिम्मेदार था? वो जिम्मेदार था एक पोलर सॉल्वेंट। कौन जिम्मेदार था आयंस में तोड़ने के लिए? कौन जिम्मेदार था? एक पोलर सॉल्वेंट। और टूटने के बाद उन्हें स्टेबलाइज करने का किसने काम किया? उसी पोलर सॉल्वेंट ने। H plus को वाटर ने घेर लिया। अब आप कहोगे इससे स्टेबिलिटी कहां आ गई? गधे प्लस को माइनस ने घेरा है और माइनस को प्लस ने घेरा है, इससे ज्यादा और क्या स्टेबिलिटी चाहिए मेरे भाई? स्टेबिलिटी का एक सिंपल फंडा है, कॉमन सेंस फंडा, कि अगर किसी चीज पे प्लस चार्ज है और आप उसके प्लस चार्ज को घटा दो, घटा दो, और मैं तो कह रहा हूं हो सके तो हटा दो, ऐसे नहीं कि हाथ से हटा दिया, इरेजर लेकर हटा दिया, ऐसे नहीं, by any, uh, mechanism, phenomena, applying any group और एटम, अगर आप उसके चार्ज को कम कर पा रहे हैं या डिमिनिश कर पा रहे हैं तो बहुत ज्यादा स्टेबल हो रहा है। Same with minus, if any atom contains a minus charge, जितना ज्यादा आप माइनस उसके ऊपर कम करते जाओगे वो स्टेबल होता जाएगा। अब मुझे पता है कुछ बुद्धिजीवी कह रहा है ऐसा कैसे, प्लस अगर घटने पे स्टेबल हो रहा है तो माइनस बढ़ने पे होना चाहिए। इनके लिए हमेशा ये दोनों चीजें ऐसी होनी चाहिए कि भैया ये दिन तो वो रात, ये राम तो वो श्याम, ये सीता तो वो गीता, ऐसा नहीं, थोड़ा बुद्धि लगाया करो। अगर किसी भी चीज पर कोई भी चार्ज है independent of nature, whether it is positive और नेगेटिव, तो बताइए वो चीज बहुत ज्यादा रिएक्टिव होगी। अगर ये पॉजिटिव है तो नेगेटिव से रिएक्शन करने के लिए बेकरार होगा, और अगर नेगेटिव है तो पॉजिटिव से रिएक्शन करने के लिए बेकरार होगा। आपको इतना तो कभी ना कभी कहीं ना कहीं सुना ही होगा कि अगर कोई चीज न्यूट्रल है, न्यूट्रल, न्यूट्रल, तो वो ज्यादा स्टेबल महसूस करता है।
तो मैंने दो बातें बोली, ये दो बातें आपके दिमाग में आनी चाहिए थी, नहीं आई है तो सुन लो और अपने दिमाग में रख लो। मैंने बोला है बॉन्ड ब्रेकिंग, आयंस में बॉन्ड ब्रेकिंग हुई है, एचसीएल की बॉन्ड को, एचसीएल की बॉन्ड को आयंस में तोड़ने के लिए, ध्यान से सुने, टू ब्रेक अ बॉन्ड, सारे लोग सुने, in ions what is required is polar solvent. What is required is polar solvent. देखिए अगर वाटर नहीं होता या सॉल्वेंट पोलर ही नहीं होता तो कंटेनर के अंदर एचसीएल ऐसा ऐसा फ्लोट करता हुआ जाकर ऐसा बॉटम में बैठ जाता। आप पीछे वाला एक दो कह रहे सर अपन ऐसा क्या स्विम सूट पहन के ऐसा ड्राइव मारते और अंदर जाके छीनी हथौड़ी से बॉन्ड तोड़ देते। अब ऐसे नहीं होता है, समझ में आया? पहली बात, to break bond in ions polar solvent is required, highly required actually, required. And now the second point is, second point, polar solvent, polar solvent, मैं पोलर सॉल्वेंट से मेरा मतलब आप शायद समझ रहे हैं, ऐसा सॉल्वेंट जिसके पास डाइपोल मोमेंट हो, ऐसा सॉल्वेंट जिसके पास डाइपोल मोमेंट हो, ऑल those solvents इनके पास डाइपोल मोमेंट है, मतलब नॉन जीरो है, तो वो पोलर सॉल्वेंट होता है। Also stabilizes, stabilizes ions, ions. देख लीजिए, देख लो मेरी बात। अच्छा और आप बताओ, अगर मैं आपसे एसिड की एक डेफिनेशन पूछूं, एसिड की एक डेफिनेशन कि एसिड क्या होता है, तो आप में से शायद कुछ कुछ लोगों को ना भी पता हो, बट एसिड वो होता है जो पहली बेसिक डेफिनेशन हम सीखते हैं छोटी क्लास में, एसिड वो होता है जो H plus देता है। अभी कितना सही कितना गलत आगे देखेंगे। एसिड वो होता है जो H plus देता है। लुक एट, HCl ने H plus दिया, HCl ने H plus दिया है तो HCl एसिड प्रूफ हो गया, HCl एसिड प्रूफ हो गया। So we can even mention it that HCl is acid in जल, इन जल, जल में एसिड H plus दे रहा है। अच्छा वास्तविकता सुनना, उसने H plus दिया नहीं है, अरे वो तो वाटर ने ऐसा छीना है, छीना है, HCl तो चुपचाप आ रहा था, ऐ-, ऐसा वाटर ने आके इसके एक पॉजिटिव पोल ने नेगेटिव को, नेगेटिव पोल ने पॉजिटिव को घेर लिया, ऐसा खींच के ऐसा खटाक से तोड़ दिया, तोड़ने के बाद H plus निकल आया, H plus निकल आया तो हम बोल रहे HCl ने H plus दिया। हाँ ठीक है, देखने देखने का नजरिया, समझने समझने का नजरिया। आपकी जेब में 2000 का नोट पड़ा है पिंक वाला, और चौराहे पे किसी ने आपको झापड़ मार के ले लिया, आप घर गए, आपसे पूछा गया कहां गया 2000 का नोट, और आपने कहा कि वो चौराहे पर एक जरूरतमंद था, मैंने सोचा उसे पैसे क्यों ना दे दिए जाएं। तो भाई साहब देखिए, आपने मैसेज तो ये कन्वे किया कि आपके पास से 2000 का नोट गया है, लेकिन वो थोड़ा सा बोलने से फील ऐसा आता है कि आपने दिया, आपसे दिया, आपने दिया नहीं है, आपसे छीना गया है। समझ रहे हैं? तो यानी कि कोई भी एसिड जो H plus देता है वो परिस्थितियों वश देता, परिस्थितियों के हिसाब से देता है। अगर परिस्थितियां हैं, भाई तुम लेकर जा रहे हो 2000 के दो नोट और तुम्हारे सामने चार ऐसे खड़े हो जाएं आके और ऐसा हाथ तान दें, आप सीधा ऐसा उन्हें, अ, पैसे निकाल के उनके पैर छू के आगे चल दोगे, तो आपने दे दिया। आप कहोगे मैं दानवीर हूं, ऐसा कुछ नहीं है, ये तो परिस्थितियों से हुआ है ऐसा। आइए एक और परिस्थिति आपको समझाता हूं, वो है example four, four four four, S C L in C C L four, S C L in C C L four. तो मेरे भाई फिर से वाक्य, सुबह का वक्त था और आपको पता है मैं मॉर्निंग वॉक करता हूं और वो भी अकेला वॉक करता हूं। I was walking alone और मेरी नजर पड़ी एच सी एल पे। मैंने कहा भाई पिछली बार बहुत मजा आया था जब मैंने इसे परेशान किया था, तो मैंने फिर उसे बोला कि एस, एच सी एल, उसने कहा गुड मॉर्निंग सर। मैंने कहा छोड़ो, नीचे पर फिर नहीं पड़ा, गवर्नमेंट ने तुम्हें फिर से एसिड मानने से मना कर दिया है। और उसने फिर वही किया जो उसने पिछली बार किया था। इस कंटेनर में मित्रों सी सी एल फोर भरा हुआ है, इस कंटेनर में सी सी एल फोर भरा हुआ है और मैं आपको बता दूं सी सी एल फोर का डाइपोल मोमेंट जीरो होता है। It's completely non polar, it's completely non polar, net dipole moment zero है। ऐसा एच सी एल जब कूदा तो सी सी एल फोर मॉलिक्यूल ने देखा अच्छा शिकार आ रहा है, इनका कोई शिकार नहीं, वो तो न्यूट, वो तो नॉन पोलर है। पढ़े ऐसे ऐसी तैसी में जाओ, आओ जाओ भागो रहो, अपने को लेना देना नहीं, कोई व्हाट्सएप मैसेज वैसेज नहीं है। ऐसा एच सी एल ऐसा ऐसा फ्लोट करता हुआ एकदम नीचे जा रहा है और मन ही मन सोच रहा है कि स्वागत नहीं करोगे हमारा, एंड बिलीव मी कोई इसका स्वागत नहीं करेगा। और ये बॉटम पर आकर ऐसे पड़ा रहेगा और यहां पर एच सी एल ने H plus release नहीं किया, या बोलो यहां सॉल्वेंट इतना काबिल नहीं है कि उसने इसका H निकाला हो। तो मेरे भाई, so what is concluded here that HCl is not acid, या HCl doesn't behave like acid, doesn't behave like acid, like acid in, इसे बोलेंगे non polar solvent, non polar solvent like CCl4, जैसा कि मैंने यहां रखा है CCl4।
तो यहाँ से मैंने आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट बात बताई है, जो आप शायद समझ पाए हैं, ये नोट के पॉइंट हैं, वो point number one, point number two, three, four, easy वाले पॉइंट भी इसके अंदर हैं। वो ये कि अगर किसी भी बॉन्ड को आयंस में तोड़ना है मेरे भाई, तो आपको पोलर सॉल्वेंट की आवश्यकता पड़ेगी ही पड़ेगी। आयंस बोले तो आज ही पढ़ा है मेरे भाई, heterolytic bond breaking, heterolytic bond breaking. पूरी केमिस्ट्री में you can observe and you can notice this concept that ions बन रहे हैं, तुमने किसी ना किसी टाइप का पोलर सॉल्वेंट वहाँ रखा होगा। फ्री आयंस आर देयर, तो हमने पक्का कोई पोलर सॉल्वेंट यूज किया ही होगा। So we have these four points here, ठीक है। अब एक मजेदार चीज और है जो मैं बिल्कुल डिस्कस करूँगा। दो पॉइंट्स देखें क्या है, फाइव पॉइंट। तो भैया एक तो हमें क्लियर हो गया हेट्रोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग का, होमोलिटिक पर भी बात करेंगे, ठीक है। व्हाट हैपेंस एक्चुअली, ध्यान से सुनेंगे आप लोग तो आपके दिमाग में खटाक से एक आंसर आएगा। If any bond is broken in homolytic manner, if any bond is broken in homolytic manner, if A dot and B dot, थोड़ी बुद्धि लगाओ सब लोग, सबको आ जाएगा। There is no any charge on radicals, radical पर चार्ज ही नहीं होता, रेडिकल पर चार्ज नहीं होता, रेडिकल पर चार्ज नहीं होता तो तुम पोलर सॉल्वेंट लो या नॉन पोलर लो, इन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा रेडिकल्स पर, because radicals don't have any charge, so it, it is actually independent की whether you are using polar और नॉन पोलर सॉल्वेंट। पोलर सॉल्वेंट या नॉन पोलर, रेडिकल की सेहत पे फर्क ही नहीं पड़ता, चार्ज ही नहीं है, because these solvent, these solvents interacts with charge species. Okay, so this is all about, बहुत, बहुत क्लियर है। न्यूट्रल है तो उसे चार्ज क्या इंटरेक्ट करेगा। एक बात, दूसरी बात सुनना, हमें यह पता है कि, आ, रेडिकल्स किसी भी सॉल्वेंट पे डिपेंड नहीं कर रहा, ना इस पे ना इस पे, लेकिन आयंस, आयंस पोलर सॉल्वेंट पर डिपेंड करते हैं। तो अगर आपसे मैं बोलूं कि आपको ये वाली बॉन्ड, ये वाली बॉन्ड आयंस में नहीं रेडिकल में तोड़नी है, अगर मैं आपसे पूछूँ कि आपको ये बॉन्ड रेडिकल्स में तोड़नी है आयंस में नहीं तोड़नी, तो आप बताइए कैसा सॉल्वेंट प्रेफर करोगे, पोलर या नॉन पोलर? मेरा क्वेश्चन सुन लें, अगर आपको एक बॉन्ड आयंस में नहीं तोड़नी, केवल रेडिकल्स में तोड़नी है, तो आप कौन सा सॉल्वेंट प्रेफर करेंगे, पोलर या non polar? And answer is exactly non polar, क्योंकि भैया अगर पोलर लोगे तो पोलर में तो आयंस बन सकते हैं और अपने को आयंस नहीं बनाने, अपने को रेडिकल बनाना है। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ निकल कर आई है, समझें, वो है homolytic bond breaking Homolytic bond breaking usually takes place, usually takes place in non-polar solvent, non-polar solvent, ठीक है, या फिर in gaseous phase, gaseous phase, gaseous phase भी नॉन पोलर, दोनों ऑप्शनल होते हैं, कोई भी ले सकते हैं। Okay, so this is all about, हमने समझा, हमने जाना, हमने सीखा कि आयंस में जब बॉन्ड टूट रही होगी तो उस समय एक परिस्थिति के बारे में हमें पता चल गया, एंड वो सिचुएशन, वो कंडीशन है कि पोलर सॉल्वेंट की मौजूदगी होगी। अगर हम फ्री आयंस की बात करते हैं आ, तो वहाँ पर पोलर सॉल्वेंट की मौजूदगी होगी, और अगर हम रेडिकल्स की बात करते हैं तो ऑब्वियसली हम आयंस फॉर्मेशन की कंडीशंस को अवॉइड करेंगे, and that is polar solvent को अवॉइड करेंगे, नॉन पोलर सॉल्वेंट या गैस फेज। क्लियर? सो यहाँ आयंस बनते थे। और फिर अगर आपको एचसीएल वाली कहानी याद हो, एचसीएल जो ऐसा कूद गया था, तो वहाँ से हमें समझ में आया कि आयंस को बनाने का और उन्हें स्टेबल करने का दोनों काम पोलर सॉल्वेंट करते हैं, लाइक जल जैसे सॉल्वेंट। पोलर सॉल्वेंट कौन से सॉल्वेंट थे? जिनमें डाइपोल मूवमेंट था। तो ये हम पढ़ चुके थे इतना, तो आज हम वहीं से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। और मैं आपसे एक छोटी सी चीज पूछना चाहता हूं, वो आप समझें जरा कि जब हम किसी बॉन्ड को ब्रेक करते हैं, ध्यान से सुनिएगा, बहुत मजेदार चीज है। पिछली क्लास में आपने देखा एचसीएल ऐसा कूद गया था कंटेनर में, उसमें वाटर था, तो एचसीएल को कौन तोड़ रहा था? एचसीएल को वाटर तोड़ रहा था, एचसीएल को एक सॉल्वेंट तोड़ रहा था। समझ में आया या नहीं? तो एचसीएल को सॉल्वेंट ने तोड़ा। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि अगर आपको कोई बॉन्ड तोड़नी है, अगर आपको कोई बॉन्ड तोड़नी है, आपको सॉल्वेंट वॉल्वेंट की हेल्प नहीं लेनी है, आपको आपको तोड़नी है, मतलब we are trying to find out कि एक बॉन्ड को तोड़ने में कितनी टाइप की एनर्जीज लग, लगती होंगी। ध्यान से सुने, एक बॉन्ड को तोड़ने में कितने टाइप की एनर्जीज लगती होंगी, सही है? हम ये पता करेंगे विदाउट यूजिंग और कंसीडरिंग हेल्प ऑफ सॉल्वेंट और बाय एनी एक्सटर्नल फैक्टर, ठीक है। हम एनर्जी uh, देंगे और तोड़ेंगे। आइए, सो सिंपल सी चीज है जो आप सीख सकते हैं, बॉन्ड ब्रेकिंग इन्वॉल्व्स। अगर मैं मान लो ए बी बॉन्ड को तोड़ने जा रहा हूं, तो मेरे भाई एक एनर्जी हम जो देते हैं जिससे ये ऐसा टूटता है, ए बी, क्लियर, जिससे टूटता है ए एंड बी में, and obviously they are neutral means they are free radical.
मैं मान लेता हूं कि आपका बी, पिछली क्लास में क्या माना था, कौन सा ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव माना था, बी माना था, तो बी को मान लो यार, आ, मान लेते हैं बी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो फिर देखो क्या होता है कि आपने सुना होगा एक energy ionization potential, ionization potential, so A would be in A plus form and, uh, आपने एक एनर्जी सुनी होगी electron affinity, and by which B would be in B minus form. तो जो आइसोलेटेड एटम्स हैं वो आयंस में भी हम ऐसे एनर्जीज दे और एनर्जी दोगे तो वो इसमें कन्वर्ट हो जाएंगे। And now you know that we require one more energy to separate, to separate these two ions from each other, to separate these two ions from each other because they would have certain electrostatic attraction force. So this is E4 and A plus and B minus. ये इन्हें दूर दूर कर दिया, दूर दूर कर दिया, ठीक है। So you can find it कि E1, E2, E3, E4, ये क्या है? ये आयनाइजेशन पोटेंशियल है, आयनाइजेशन पोटेंशियल, क्लियर। एंड ये क्या है? Look at E3 is electron affinity, clear. And what is this E4? What is this E4? E4 is actually work done to separate ions. आप कर सकते हैं ना इन्हें, uh, इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन, uh, लैटिस एनर्जी भी बोल सकते हैं आप, लैटिस एनर्जी, यू नो लैटिस एनर्जी, लैटिस एनर्जी थोड़ा सा पढ़ेंगे, फिजिकल केमिस्ट्री में पढ़ेंगे। uh, शॉर्ट में मैं लिख रहा हूँ लैटिस एनर्जी और आप इसे पूरा एक्सप्लेन कर सकते हैं। Work done, work done to separate ions, ठीक है, आयंस। आइए, एंड E1 को क्या नाम दें, E1 को क्या नाम दें, तो उस पर आते हैं, अभी थोड़ी देर में उस पर आएंगे। E1 को क्या नाम दें, एक बहुत, अभी मैं आऊंगा E1 पर आऊंगा। एक मैं आपसे चीज जानना चाहता हूं, कैन एनीवन टेल मी कि व्हाट इज बॉन्ड एनर्जी? ये बॉन्ड एनर्जी एक टर्म होता है, ये क्या होता है, ये कोई बता सकता है क्या मुझे? बॉन्ड एनर्जी क्या होता है, क्या चीज होती है? मेरे भाई बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, सबके मन में अलग-अलग आता है। कोई बोलता है कि एक मोल, एक बॉन्ड बनने में जो एनर्जी लगती है दैट इज बॉन्ड एनर्जी। कोई कहता है एक बॉन्ड टूटने में जो एनर्जी लगती है दैट इज बॉन्ड एनर्जी। तो ये समझना पड़ेगा कि अगर आप ये बोलते हैं कि एक बॉन्ड टूटने में जो एनर्जी लगती है तो बॉन्ड एनर्जी, तो आप गलत है, क्योंकि आपका अभी का लेटेस्ट टॉपिक ही यही है कि एक बॉन्ड दो तरीके से टूट सकती है, एक होमोलिटिक और एक हेट्रोलिटिक। तो आपके पास अगर आपने बोला बॉन्ड टूटने से जो एनर्जी, बॉन्ड टूटने में जो एनर्जी लगती है वो हो गई आपकी बॉन्ड एनर्जी, तो गलत, क्योंकि भैया होमोलिटिक तरीके से टूटने में एनर्जी अलग लगेगी और आयन तक जाएंगे तो अलग एनर्जी लगेगी। So out of these two possible energies which one is actually bond energy, ये हमें समझना पड़ेगा।
That's why usually you would find such kind of terms has a definition that minimum amount of energy. आप समझेंगे, सारे लोग ध्यान से सुनेंगे, सारे लोग ध्यान से सुनेंगे। This is minimum amount of energy, minimum amount of energy required to break a bond, to break a bond is, to break a bond is known as, is known as bond energy. ध्यान से सुनेंगे इसे। अब आप कहोगे सर ये तो मतलब, अब आप अगर ध्यान से सोचो तो एक नया प्रश्न उठता है कि वो कौन सा मेथड है जिसमें minimum amount of energy require होगी, होमोलिटिक या हेट्रोलिटिक, रेडिकल्स में तोड़ना या आयंस में तोड़ना, किसमें कम एनर्जी लगेगी? सोचो, सोचो, ध्यान से सोचो और ज्यादा मत सोचो, क्योंकि साफ-साफ दिख रहा है यहाँ पर कि ये देखिए सबसे पहले रेडिकल ही मिलते हैं। तो मेरे भाई क्या आप E1 का नाम जान चुके हैं? E1 is your bond energy, E1 is your bond energy. Homolytic fission जो है वो कम एनर्जी रिक्वायर करता है, होमोलिटिक फिजन जो है वो कम एनर्जी रिक्वायर करता है। वैसे यहाँ अपने आप ये अंडरस्टूड है कि मिनिमम लिखा है, मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी लिखा है, तो इसका मतलब क्लियर है कि हमें रेडिकल में ही बॉन्ड तोड़नी है। Look at, always, uh, think in terms of radical whenever we are talking about bond energy. जब भी हम बॉन्ड एनर्जी की बात करेंगे, always think in terms of radical. And how can we identify that it's a radical, uh, condition? Because minimum amount of energy and minimum amount of energy required only in formation of radical. लेकिन मुझे डाउट है कि आप कहीं भूल ना जाएँ, तो इसलिए मैं ब्रैकेट में लिख देता हूं, required to break a bond in homolytic pattern. हालाँकि इट्स ऑब्वियस, ये लिखने की जरूरत है नहीं, क्योंकि यहाँ साफ-साफ दिख रहा है मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी। तो बॉन्ड एनर्जी ये होती है मेरे भाई, बॉन्ड एनर्जी ये होती है जो आपके सामने अभी अभी मैंने बताई। नाउ एक और टर्म है जो आपको परेशान कर सकता है, and that term is bond dissociation energy. Bond dissociation energy. Idea मत, अकल ज्यादा मत लगाना, डिसोसिएशन मतलब ये वो ऐसा कुछ मत करना। बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी और बॉन्ड एनर्जी क्या सेम होती है, क्या अलग होती है? अच्छा सेम कब होती है, अलग कब नहीं होती है, दुनिया भर की चीजें। तो ध्यान से अगर हम इनमें डिफरेंस समझ लेंगे तो आप हमेशा हमेशा के लिए ये सीख जाओगे। <clears throat> बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या होती है, ध्यान से सुनें। आइए जैसे फॉर एग्जाम्पल में मैं फॉर एग्जाम्पल हम ले रहे हैं सी एच फोर, ठीक है, सी एच फोर के लिए हम बात करेंगे, ठीक है, सी एच फोर के लिए बात करेंगे। आइए इधर बात करते हैं, इधर करते हैं बात, एग्जाम्पल देखिए। अगर मैं सी एच फोर की बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी कैलकुलेट करूं तो देखिए होता क्या, वही है जो आपने पढ़ा है। ये देखिए, ये C H four and we just break its one carbon hydrogen bond, we just break one carbon hydrogen bond and you can find it कि हम अभी भी इसे रेडिकल में ही तोड़ रहे हैं because it's neutral. And मान लेते हैं कि इस प्रोसेस में E1 की एनर्जी लगी है, E1 की एनर्जी लगी है, ठीक है। Now dissociate second bond, dissociate second bond and okay, now dissociate third bond, now dissociate last bond. Surprisingly you know that methane की सारी कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड सेम होती हैं, आई एग्री, लेकिन, लेकिन, लेकिन इन सबको डिसोसिएट करने में, इन सबको डिसोसिएट करने में आपको जानकर आश्चर्य होगा कि जो अमाउंट ऑफ एनर्जी होता है वो अलग-अलग होता है, वो अलग-अलग होता है। पहली बॉन्ड तोड़ोगे तो उसमें एक अलग एनर्जी कंज्यूम होगी, दूसरे में अलग, तीसरे में अलग, चौथे में अलग। अच्छा, ये कहीं ना कहीं सच भी है क्योंकि आपने जब पहली बॉन्ड तोड़ी तो आपका रिएक्टेंट मीथेन था, और जब दूसरी बॉन्ड तोड़ी तो आपका वो कंपाउंड चेंज हो चुका था, वो एक इंटरमीडिएट सी एच थ्री था। तो when, uh, conditions are change, when surrounding things are, arrangements are change, तो वैल्यू में डिफरेंस आएगा। So these E one, E two, E three, E four, these values are actually bond dissociation energy. These values are actually bond dissociation energy. Then what would be bond energy of methane? These values are bond dissociation energy of methane. E1 is for, for first bond, E2 is for second, E3 is for, and so on. But the question is, what is bond energy? So अगर मैं यहीं पर बात करूं, इसी जगह पर बात करूं, आ, कि bond energy of methane, clear? ध्यान से सुने, तो ये होगा आपका E1 plus E2 plus E3 plus, जगह पड़ गई कम, E1, E2, E3, E4 by 4. It's an average of bond dissociation energy. It's always average of bond dissociation energy. Bond energy जो होती है वो मीथेन की एक ही बोली जाएगी। तो हर सी एच बॉन्ड के लिए हम बॉन्ड एनर्जी एक ही जैसी मानते हैं, बट उसकी एक्चुअल वैल्यू जो होती है that is called bond dissociation energy. तो ये चीज आपके दिमाग में होनी चाहिए। And one of the point is, ध्यान से देखें, जिसमें एक ही बॉन्ड है, like diatomic molecule, diatomic molecule जिसमें दो ही एटम है, like H two C L two, देख रहे हैं आप, and dash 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 contains same. अब इसमें एक बॉन्ड का क्या एवरेज निकालोगे तुम भी, एकदम वही bond energy and bond dissociation energy, bond dissociation energy, जिसमें एक ही बॉन्ड है उसी की वैल्यू जो आएगी वही बॉन्ड एनर्जी हो जाएगी, वही बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी हो जाएगी। तो ये देख लें, ये एक, अ, इंटरेस्टिंग चीज है, है ना इंटरेस्टिंग चीज। Okay, so we just get it. और मैं एक और बात बताता हूँ कि हमने ये जो E one plus E two plus E three plus E four, ये, ये अलग है, वो अलग है। Remember this, these values are different. दो दो जगह डैश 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 कर दो, ठीक है। I am talking about these, uh, these E one, E two, E three, E four. मैं बताऊं, sum of this energy is very very high, actually very high, so you can not break, you can not break any bond in ions, you cannot break any bond in ions practically without help of a solvent. आप मेरी बात ध्यान से सुन पाए हैं क्या? आप तक मेरी बात गई है? ध्यान से सुनो। You can not break any bond practically into ions without help of a solvent. अब कहोगे क्यों? अभी तो आपने बोला ई वन दे दो, ई टू दे दो, ई थ्री दे दो, ई फोर दे दो, these values are so high, so practically हम इसे ऑप्ट नहीं करते। लाइक एक एग्जांपल देता हूं, I am talking about E four, I am talking about E four, only E four, ठीक है, I am talking about only E four. Select A plus is your Na plus and B minus is your Cl minus. Now I am talking about lattice energy to separate these two. I am talking about lattice energy to separate these two. It's a very, very huge amount if, uh, until unless you are not using any help. अगर आप किसी सॉल्वेंट को लिए बिना, मान लेते हैं गैस फेज ले लो, गैस फेज, अगर आप Na plus Cl minus के लैटिस से Na plus और Cl minus को दूर करने पर गए, it's a very huge amount of energy. Now you just, uh, take support of some solvent like water. Water में NaCl डालिए, it gets dissolved, it gets dissociated. सोचो, now you can feel the power of solvation. अब आप देखें सॉल्वेशन वर्ड मतलब water is a solvent and hydration को मैं सॉल्वेशन बोल रहा हूं। जो काम आपको कराने में without any help, without any support बहुत दिक्कत आ रही थी, बहुत ज्यादा एनर्जी कंज्यूम हो रही थी, ये वाटर मॉलिक्यूल ने Na plus Cl minus में जाके आराम से उसे कर दिया। और कैसे करा होगा इसे, लैटिस, अ, को कैसे तोड़ा होगा? जैसे कल हमने पढ़ा था, पिछली क्लास में हमने पढ़ा था, HCl को उन्होंने तोड़ा था। और मजेदार बात है, कुछ एनर्जी रिलीज भी होती है, वहां देनी पड़ी थी some sort of energy even released.
क्योंकि टूटने के बाद Na plus gets solvated, water इससे घेर लेगा नेगेटिव पोल से, और Cl minus would be surrounded by positive pole of H of water. तो this is actually, uh, magical, uh, logic of solvent. मतलब जो काम इतना आसानी से नहीं हो रहा था वो सॉल्वेंट ने झटके में कर दिया। चलिए, तो आप पूरी केमिस्ट्री में आप आयंस जब पढ़ रहे होंगे, फ्री आयंस, तो आप पोलर सॉल्वेंट में ही पढ़ रहे होंगे।